हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो आप सभी को महाशिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। शंकर भगवान सभी की मनोकामनाओं को पूर्ण करें। ठीक है, तो आज मैं candle WAx reading करने वाली हूँ और ये कलेक्टिव reading रहेगी, टाइमलेस reading रहेगी, आप इसको कभी भी देख सकते हो। ठीक है, आज मैं मतलब मैसेज लेने की यहाँ पर करूँगी कि भोले शंकर की तरफ से, शंकर भगवान की तरफ से कौन सी विश आपकी पूरी होने वाली है या जल्द ही होगी वो चीज़। ठीक है, और मैं thank you बोलना चाहती हूँ उन सभी के लिए जो लाइक कर रहे, कमेंट कर रहे, सब्सक्राइब कर रहे। ठीक है, जो नहीं कर रहे प्लीज़ ज़रूर करें। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएँ कि मतलब पढ़ के मतलब हमारे खुद के बारे में जब हमको पता चलता है तो और हम मोटिवेट होते हैं, तो उसके लिए thank you please. ठीक है, तो यहाँ पर मैं मैसेज लेती हूँ कि शंकर भगवान की तरफ से कि वो इस महाशिवरात्रि पर कौन सी विश आपकी पूरी होने वाली है। ठीक है, यहाँ पर फर्स्ट मैसेज आपके लिए आ रहा है कि कोई बात ऐसी है जिसको लेके आप बहुत परेशान हो रहे हो, तो भोले बाबा शंकर भगवान आपको बोल रहे हैं कि यहाँ पे परेशान होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। जो भी परेशानी आए तो मेरे को सरेंडर करो, मेरे पे ध्यान लगाओ, मेरे से जो कुछ वो खुद आपको आगे होके बोल रहे हैं कि जो कुछ मांगना है मुझसे मांगो। डेफिनेटली यहाँ पर देखो एक मून बना है, मून होता है मन का कारक। मन अंदर से आपका खुश नहीं है, किसी प्रॉब्लम में बहुत ज़्यादा अटके हुए हो, टेंशन है, बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग मुझे यहाँ पर आपकी लग रही है। तो आपको बोला जा रहा है कि इतनी ओवर थिंकिंग से कुछ नहीं होगा, सिर्फ मेरा ध्यान। और यहाँ पर मैसेज आपके लिए आ रहा है कि आपको जप करने की ज़रूरत है। जितना आप जप करोगे उतनी ही आप आ, वो कहते हैं ना, आ, मुझ ये मैसेज यहाँ पे आपकी सोल है ना, मतलब एक वो कहती फ्री, एकदम फ्री रहना है उसको, उसको किसी का अटेंशन या बंदिश में रहना किस उसको ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर मैसेज है कि जितना आप आ, अंदर से खुश रहने की कोशिश करो और बाकी सब तुम मेरे ऊपर छोड़ दो, मैं यहाँ पर तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हारी हर वक्त हर परेशानी को मैं सुनता हूँ और समझता भी हूँ। लेकिन यहाँ पर कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि आपको है ना वो खुद ठीक करनी पड़ती है। एक कहते हैं ना कि मैसेज यहाँ पर आपके लिए आ रहा है कि अपने खुद के लिए रास्ता बनाना सीखो। तुम अब मानो आप बच्चे हो, बच्चे को जब तक माँ बाप पकड़ के चलते रहेंगे तो उसको एक सपोर्ट भी मिल जाता है। तो शंकर भगवान आपको मैसेज यहाँ पर ये दिया जा रहा है कि अपना रास्ता खुद बनाओ ताकि आगे कोई प्रॉब्लम ना हो आपके साथ। ठीक है, तो यहाँ पर आपको मैसेज यहाँ पे मिल रहा है कि आपको बैलेंस रहना है, अपनी हर चीज़ में बैलेंस बनाने की ज़रूरत है आपको, मतलब हर अपनी एनर्जी को बराबर बराबर जगह आपको डिवाइड करने के लिए बोला जा रहा है कि किस टाइम पे मुझे क्या करना है, किस टाइम पे मुझे क्या करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैसेज है कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हें उठो, खड़े हो और आगे चलो। जैसे जैसे तुम एक एक स्टेप लेते जाओगे वैसे वैसे मैं पग पग पे तुम्हारे साथ खड़ा हूँ, ये मत समझो कि मैं नहीं हूँ। ये मैसेज आ रहा है, ठीक है। आप अपनी सिचुएशन से यहाँ पर मैसेज लेना, ठीक है। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। डेफिनेटली मैसेज यहाँ पर आपके लिए आ रहा है कि जो भी कुछ करोगे या करने वाले हो उसमें आपकी ग्रोथ है, ठीक है। ग्रोथ और मतलब एक ये देखो, एक ऊपर ही ऊपर जा रहे हो, ग्रोथ है, आपकी एनर्जी काफ़ी बैलेंस रहने वाली है यहाँ पर। मुझे ऐसा लग रहा है कि ब्लेसिंग्स आपके लिए आ रही है कि कुछ बहुत बड़ा कुछ होने वाला है, जिस चीज़ में आप ग्रोथ देख रहे हो, ठीक है, वो चीज़ें आपकी कुछ भी हो सकती हैं यहाँ पर। आ, आ, किसी से कुछ अनबन सी चल रही है, ये पास की ही कोई चीज़ें है, पास के ही कोई पर्सन है, ठीक है, वो आपके इर्द गिर्द ही रहते हैं। तो वहाँ से मैसेज आपके लिए आ रहा है कि इन सब चीज़ों पर आ, जितना आप सोच विचार करोगे उतनी ही चीज़ें आपके लिए सही आ, उसमें नहीं जाएंगी, ठीक है। तो आपको करना क्या है, आप सिर्फ अपने बारे में सोच विचार करो, अपने प्रभु अपने परमात्मा भोले बाबा के ऊपर आपको यहाँ पर विचार करने के लिए बोला जा रहा है, ठीक है। Thank you. कौन सी खुशियाँ देने वाले हो भोले, कौन सी खुशी? किसी को कमिटमेंट मिलने वाला है, कोई ऑफर करने वाला है आ, किसी को, ठीक है। डेफिनेटली आपके घर में मुझे फंक्शन भी नज़र आ रहा है। भोले बाबा कह रहे हैं कि बहुत सारी ज़्यादा मैं खुशियाँ तुम्हारे घर में दे रहा हूँ, ठीक है, जिससे तुम बहुत खुश होने वाले हो, ठीक है। मुझे यहाँ पर अभी आ, किसी मैरिज को अटेंड कर रहे हो या मैरिज कर रहे हो, ठीक है, मतलब कुल मिला के आप बहुत पॉजिटिव एनर्जी में इंजॉय कर रहे हो आप अपनी लाइफ को। तो भोले बाबा आपको बोल रहे हैं कि मतलब आ, ये वी बना है और बी बना है, ठीक है। तो यहाँ पर वी और ई के नाम से कोई जो पर्सन होगा जो आपके पास आ सकता है, आपको ऑफर कर सकता है यहाँ पर, ठीक है। भोले बाबा ही आ, मतलब आपकी लव लाइफ को भी बहुत बेटर बनाना चाहते हैं। मैसेज यहाँ पर किसी किसी के लिए आ रहा है। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, हर हर महादेव। भोले बाबा। आप मैसेज आपके लिए ये भी आ रहा है कि आप अब बहुत हैप्पी रहने वाले हो, खुश रहने वाले हो। तो आपकी लाइफ में जितनी भी प्रॉब्लम परेशानियां हैं, तो मैसेज आपके लिए है कि वो सब धीरे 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 आपकी लाइफ से निकलेंगी। ओम नमः शिवाय।
भोले बाबा आपको मतलब वो कहते हैं कि बैलेंस बैलेंस रखना है अपने आप को। बैलेंस रखोगे तो आप डेफिनेटली आगे की तरफ बढ़ोगे और अपने आप को खुश रखोगे। जब अपने आप को खुश रखोगे तो आप अपनी फैमिली को खुश रख पाओगे। Thank you angels. Har Har Mahadev. Bhole Bhole Har Har Mahadev. किसी से यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा उम्मीद है तो आपको बोला जा रहा है कि किसी से कुछ भी ना मांगने की ज़रूरत है, ना किसी से उम्मीद लगाने की ज़रूरत है। जहाँ पर जो चीज़ देनी होगी मैं ही दूंगा, किसी से कुछ भी नहीं है। जो कुछ लेना है, जो कुछ मांगना है मेरे पास आओ, मैं दूंगा। देखो यहाँ पर एक इमेज बनी है, एक पर्सन है जो हाथ ऊपर करके मतलब बहुत आप भोले बाबा आपको बहुत इमोशनली आपको हैप्पी करने वाले हैं, खुश करने वाले हैं। आप मुझे ऐसा लग रहा है कि वो सारी चीज़ें अब आपके पास आ रही है जो आप चाहते थे, ठीक है। यहाँ पर एक एनिमल्स बना हुआ है, ये डॉग टाइप का है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आप डॉग के ज़्यादा टच में रहते हो या उनको फूड प्रोवाइड करते हो या उनकी कुछ भी हेल्प करते हो। तो यहाँ पर आपके पूर्वजों का मैसेज ये भी आ रहा है कि जैसे करते हो वैसे ही करते रहना, यहीं से तुम्हारा सब कुछ मिलना है, यहीं से तुम्हारा सब कुछ है। क्योंकि आ, देखो वो एनिमल स्पिरिट्स भी होती हैं, तो वो सारी चीज़ें भी हमारी लाइफ पे मतलब उस उन सब चीज़ों का भी बहुत इफ़ेक्ट आता है, ठीक है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है, भोले बाबा बोल रहे हैं कि बहुत अच्छे से आपने अपनी चीज़ों को मैनेज कर रखा है, ठीक है। हमेशा मेरी ब्लेसिंग तुम्हारे साथ में रहेंगी और ऐसे ही चलना है, ठीक है। यहाँ पर देखो आप अपनी अपनी सिचुएशन से ही मैसेज लेना, ठीक है। एक फ्लावर बना है जो आपको मुझे ऐसा लग रहा है फ्लावर से कुछ करते हो या फ्लावर बनाते हो या फ्लावर आपको आ, बहुत पसंद है, उन उन गार्डनिंग करना आपको पसंद है, फ्लावर लगाना आपको पसंद है। तो यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि ये जो सब चीज़ें तुम करते हो, ये ये एक यहाँ पर मैसेज आपके लिए आ रहा है कि जितना आप नेचर से अपने आप को कनेक्शन बना पाओगे उतनी हीलिंग आपको मिलेगी, वो अर्थ गाया से आपको हीलिंग मिलेगी, ठीक है। जो कि आपका जो रूट चक्रा है वो बैलेंस रह सके।
जे जे बिल्कुल जे लेटर बना है यहाँ पर, तो हो सकता है जे से जीत भी होता है, तो किसी भी चीज़ में आपको ये अब टी बना है तो विक्ट्री टी भी आता है उसमें, ठीक है। किसी किसी के लिए मैसेज ये भी है। कोई मुझे यहाँ पर बैठ कर बहुत आ, किसी की एनर्जी ऐसी जो बैठकर बहुत आ, किसी बात से उदास हो रहे हैं, या कोई किसी किसी के ऐसे के जो मतलब रिलैक्स होके बैठे हैं, ठीक है, मंत्रों का जाप कर रहे हैं, हैप्पी हैं, ठीक है। तो भोले बाबा आपको बोल रहे हैं कि जो भी है, जिससे जितना हो रहा है वो मैं मैं सिर्फ एक एक तुम्हारी एक झलक ही काफ़ी है। भोले बाबा आपको यहाँ पर बोल रहे हैं कि तुम क्या कर रहे हो, कैसे कर रहे हो, ठीक है। तो आप जो भी कर रहे हो बहुत अच्छे कर रहे हो और आगे भी ऐसे ही करते रहो। शिवाय, ओम नमः शिवाय। कौन सी डेकोरेटेड की का, काफ़ी शॉपिंग करते हो आप, आपको शॉपिंग करना बहुत बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, हर हर महादेव। मंदिर आप नहीं गए हो, किसी कारणवश से भी मंदिर नहीं जा पाए हो, तो यहाँ पर मैसेज आ रहा है कि कोई बात नहीं, मंदिर नहीं आए हो तो कहते हैं ना भगवान तो बोलते हैं कि आ, मन से पुकारो, मैं कहीं, मैं हर जगह हूँ, तुम भी हर जगह हो, ठीक है। वो मन है कहीं पे भी चला जाता है, तो आप मन से सोचो और वहाँ जाओ, उनके दर्शन कर आराम से कर सकते हो। मैसेज यहाँ पर आपके लिए आ रहा है कि आपको सिर्फ आंखें बंद करनी है और अपने अंदर महसूस करना है कि मैं मंदिर गई थी, मैंने उनकी पूजा करी, जल डाला, ठीक है। आपके लिए मैसेज यहाँ पर ये आ रहा है। किसी चीज़ का आपको अफसोस करने की ज़रूरत नहीं है। मुझे ऐसा लगा इमोशनली थोड़े से आप कि मैं क्यों नहीं जा पाया, किस लिए नहीं जा पाया, क्या हुआ, तो वो सारी चीज़ों का आप बिल्कुल भी मत करो। मन से सोचो, भगवान तो मन के भूखे होते हैं, ठीक है। मन से कहते हैं ना कि जब हम मानसिक आ, सोचने लगते हैं सब कुछ करते तो हमारी इमेजिनेशन, उससे क्या है ना आपका बहुत सारी चीज़ें भी यहाँ पर सही होंगी, ठीक है। मन से सोच के आपके मैं ये सब कर रहा हूँ तो वो भी मुझे कबूल है।
किसी की लाइफ में बहुत सारी खुशियाँ आने वाली हैं, उनकी झोली में बहुत सारी खुशियाँ भोले डाल रहा है, ठीक है। यहाँ पर मैसेज आया है कि किसी के लिए मैसेज गणेश भगवान की तरफ से भी, वो उनकी भी आप बहुत आराधना करते हो। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप पूरे सब परिवार की बहुत प्रार्थना करते हो, उनसे उनसे ही तुम अपना सब कुछ देखते हो। ओम नमः शिवाय। किसी की फैमिली में हेल्थ ख़राब हो सकती है, तो यहाँ पर बोल रहे हैं कि थोड़ा सा उनके ऊपर ध्यान देने की ज़रूरत है, ठीक है। वो ऐसे पर्सन है कि अपनी बातों को किसी से शेयर नहीं करते, किसी को बताते नहीं हैं, लेकिन किसी के लिए मैसेज यहाँ पे आ रहा है कि आपके घर में किसी की बुज़ुर्ग की तबीयत थोड़ी ऐसी है तो उनके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। किसी को यहाँ पर विक्ट्री मिल रही है, ठीक है। एक ये क्राउन बना है यहाँ पर, ये क्राउन है, एक ये वी बना हुआ है। किसी किसी के लिए बहुत सक्सेस भोले बाबा उनकी लाइफ में भेज रहे हैं। ये देखो डॉगी बना है, बिल्कुल क्लियर इमेज है यहाँ पर। ये देखो पूरा क्लियर इमेज है यहाँ पर। बहुत आप एनिमल, आपके घर में कोई पैरोट है, देखो कितना मतलब क्लियर है ये पिक्चर यहाँ पर। ये उसकी जो चोंच होती है वो भी पैरोट, आपके घर में पैरोट भी एनिमल से आप बहुत अच्छा कनेक्शन बना हुआ है आपका, ठीक है। आपके घर पे पैरोट या पिजन भी काफ़ी आते होंगे यहाँ पर, ठीक है। लोटस फ्लावर आपको काफ़ी पसंद है, ठीक है। तो वो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपका फूलों से भी कनेक्शन काफ़ी अच्छा है। तो भोले बाबा आपको बोल रहे कि ये जो फूल होते हैं ना बहुत नाजुक होते हैं, तो इनको है ना, किसी के लिए मैसेज यहाँ पर आ रहा है कि कोई शायद फूलों के बारे में आ, मतलब वो कहते हैं ना उनकी म, किसी भी चीज़ में यूज़ कर लेना, किसी भी उसमें कर लेना। तो यहाँ पर आपके लिए बोला जा रहा है कि ऐसा नहीं करना है, ठीक है। हर हर महादेव। किसी के हेडेक की प्रॉब्लम मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है। थोड़ा सा मसाज लेने के लिए आपको यहाँ पर बोला जा रहा है, जिससे आपको रिलैक्स, रिलैक्स हो सके आपको। यहाँ पर मैं किसी किसी का देख रही हूँ कि किसी के मतलब लाइफ पार्टनर, उसका जीवन साथी यहाँ पर मिल रहे हैं, ठीक है। सोलमेट एनर्जी यहाँ पर काफ़ी निकल के आ रही है, क्योंकि भोले बाबा भी ट्विन फ्लेम शिव शक्ति हैं। तो यहाँ पर मैं काफ़ी मतलब काफ़ी लोगों का रीयूनियन देख रही हूँ मैं। सब जो जिस जिससे बिछड़ गए थे, जो जो जिससे अलग हुए थे, ठीक है, वो सब शंकर भगवान की कृपा से वो सब अब वापस इकट्ठे हो रहे हैं, वापस मिल रहे हैं, वो अपनी फीलिंग को शेयर कर रहे हैं। ये सबसे बड़ा मुझे गिफ्ट लग रहा है भोले बाबा की तरफ से। सबसे बड़ा मतलब एक किसी के लिए ब्लेसिंग्स है ये, ज़बरदस्त ब्लेसिंग्स है भोले बाबा की, ठीक है, कि वो जिससे मिलना चाहते थे, जिससे बात करना चाहते थे, काफ़ी टाइम से इसमें मतलब एक वो सब नेगेटिविटी हो सकती है या कुछ अप, अपने आप को बहुत ज़्यादा अपने लिए पॉजिटिव हो जाना, वो वो चीज़ें मैं यहाँ पर देख रही हूँ, ठीक है। तो वो सारी जो चीज़ें मतलब किसी के पर्सन रूट के चले गए थे, रीयूनियन के जिसके जो पर्सन आप मतलब लव के लिए भी यहाँ पर निकल के आ रहा है, वो सब भोले बाबा की कृपा से सब एक दूसरे से मिल रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। किसी किसी के घर में बहुत ज़्यादा खुशियाँ आने वाली हैं, ठीक है। बच्चों को लेकर भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा बहुत बहुत एक वो कहते हैं ना अच्छी किसी ने कुछ किया है। बहुत सारी चीज़ें भोले बाबा बोल रहे हैं कि रास्ते में है, ठीक है। वेट एंड वॉच, जो कुछ होगा आपकी लाइफ में बहुत ज़बरदस्त होने वाला है, बहुत ही ज़बरदस्त, ठीक है।
भोले बाबा के किसी तीर्थ पे जाना चाहते हो लेकिन जा नहीं पा रहे, उस चीज़ को भी बहुत मन में है आपके। लेकिन यहाँ पर मैसेज किसी के लिए आ रहा है कि भोले बाबा बोल रहे हैं कि टाइम होएगा उस टाइम पे मैं अपने आप बुलाऊंगा उन सबको। अपनी चीज़ों को बहुत ईमानदारी से कर रहे हो, बहुत अच्छे से आप ग्रोथ की तरफ बढ़ रहे हो, आगे बढ़ रहे हो। तो यहाँ पर मैसेज किसी के लिए आ रहा है कि ऐसे ही करते रहो। किसी किसी की मैरिज देख रही हूँ मैं यहाँ पर, जिसकी भी मैरिज है यहाँ पर वो दोनों कपल बहुत क्यूट है, बहुत प्यारे हैं, ठीक है। तो मैसेज उनके लिए आ रहा है, वो भोले बाबा की तरफ से उनके लिए ब्लेसिंग्स है, वो भी आशीर्वाद दे रहे हैं वहाँ से। उनकी कृपा आप पर हमेशा बनी रहेगी। लेकिन यहाँ पर मैसेज किसी के लिए आया कि जो बोलते हो उसे करना भी सीखो, ठीक है। कुछ बोल रखा है उसे कंप्लीट करो, ठीक है। तो मैं इस रीडिंग को यहीं क्लोज करती हूँ। तो ये थे लॉर्ड शिव की तरफ से मैसेज थे कि वो अभी आपको कौन सी खुशियाँ देने वाले हैं, कौन सी झोली में आपकी खुशियाँ आ रही हैं, ठीक है। तो इस रीडिंग को मैं यहीं पे क्लोज करती हूँ। I hope आपसे रेजोनेट हुई हो, रेजोनेट होती है तो please like comment and subscribe. Bye, thank you, thank you so much and happy Shivratri.